जय श्री राम सभी भक्तों को जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हो गई हैं और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें आप बताइए, क्या हनुमान जी मांसाहारी व्यक्ति की भी जो है पूजा को स्वीकार करते हैं? अगर कोई इस तरह की मतलब सेवन करता है तो क्या उसकी पूजा भी हनुमान जी स्वीकार करेंगे, कैसे करेंगे? तो आज की वीडियो इसी विषय पे होने वाली है, हमारे साथ अंत तक बने रहिए, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आएगी। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, Share करें, कमेंट करें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम जी।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी और जय माता की। सबसे पहली बात तो ये है कि हनुमान जी सभी की पूजा स्वीकार करते हैं और एक होती है अर्क पूजा, एक होता है स्वीकारतम पूजा। तो इस पूजा से आपको किस प्रकार से लाभ उत्पन्न हो सकता है? अगर आप किसी भी प्रकार का ऐसा आहार ग्रहण करते हैं जो कि आपको पता है तामसिकता युक्त है और जिसके कारण आपके शरीर में विकारों का उत्पादन उत्पन्न होता है बहुत ही अधिक, तो इससे विकार उत्पन्न होते हैं तो पूजा की तो बात रहती ही नहीं है। जब जिस भोजन से भगवान की पूजा करने वाले वेदों, पुराणों, शास्त्रों में इस बात का बारीकी से उल्लेखन है, आप देखिए कि जिस भी व्यक्ति ने जो आहार ग्रहण करता है, कहते हैं कि जैसा खाए अन्न वैसा ही होने लग जाएगा मन। हमारा मन जो है वो विचलित होने लग जाता है जब हम तामसिक आहार ग्रहण करते हैं। अगर हम तामसिक आहार ग्रहण कर कर भोजन को पान करेंगे, हनुमान जी की पूजा करेंगे, चाहे माँ आप माँ दुर्गा की पूजा कर रहे हो या हनुमान जी की पूजा कर रहे हो या वैष्णो माँ की पूजा कर रहे हो, जब माँ वैष्णो की शक्तियां जो होती है, माना जाता है कि कलयुग में माँ वैष्णो जागृत शक्ति है। माँ जैसे कि माँ लक्ष्मी, माँ सरस्वती और माँ काली, तीनों शक्तियां जो है माँ वैष्णो में विद्वान है।
काले। समाइए
तो आपको पता है कि माँ वैष्णो की कृपा और हनुमान जी कौन है? माँ वैष्णो के द्वारपाल। तो आपको दो प्रकार से भोजन ग्रहण करते हो, जैसे कि लहसुन और प्याज। लहसुन और प्याज से बना हुआ जो भोजन होता है, खाने से उससे कुछ नहीं होता, उससे अवगुण जो है उसकी बढ़ोतरी होती है। लेकिन यहां तो बात आ गई किसी का मांस खाने की।
किसी का मांस खाने की बात आ गई, अगर आप माँ काली की पूजा करते हो या किसी शमशान भैरव की पूजा करते हो, तामसिक शक्ति की पूजा करते हो, तो आप इस प्रकार का भोजन ले रहे हो तो किसी भी प्रकार का विरोध नहीं। लेकिन उसी प्रकार से अगर आप माँ वैष्णो की और वैष्णवी शक्ति की पूजा कर रहे हो तो आप इस प्रकार का भोजन ग्रहण करते हो तो आपके कहीं ना कहीं उससे दोष उत्पन्न होता है। दोष कहीं भी उत्पन्न हो सकता है, घर पे, परिवार पे। अब मान लीजिए अगर आप हनुमान चालीसा का पाठ कर रहे हो, संकल्प लेकर कर रहे हो, सुंदरकांड का पाठ कर रहे हो, आपके घर में इस प्रकार के भोजन का उत्पाद होता है, इस प्रकार के भोजन का खाना बन रहा है, तो आपका पाठ बल्कि जो पाठ है वो जो पुण्य में नहीं है वो दोष में परिवर्तित हो जाएगा। वो पाठ दोष में परिवर्तित होएगा, उसका क्रोध का भागीदार आप स्वयं होगे। बात ये नहीं है क्योंकि जो वीर शक्ति है, जो हनुमान जी की शक्ति है, वो वैष्णवी है और वैष्णवी शक्ति कभी भी इस प्रकार का भोजन ग्रहण नहीं करती है। आप बाबा की कृपा को प्राप्त नहीं कर सकते।
तो इसमें मेरा एक सवाल और है, किसी भगत ने कॉल करके ये चीज पूछी थी कि जैसे हम नहीं खाते हैं और परिवार के लोग खाते हैं, जो पूजा करता है वो नहीं खाता है और परिवार वाले खाते हैं, तो उस चीज में उसको क्या करना चाहिए?
हम्म, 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 ऐसा होता है कि अगर परिवार के लोग खाते हैं, आप अपने घर के चूल्हे को वैष्णवी करो। अगर आपके घर में माँ दुर्गा की पूजा होती है, हनुमान जी की पूजा होती है, तो अपने घर के चूल्हे से इस प्रकार का भोजन आप बताइए, एक बात बत, आप सोच के देखिए, तनिक इस बात को आप बारीकी से समझिए। जब आप किसी जीव की हत्या करते हैं या हत्या करा हुआ मीट खाते हैं, जब अघोरी जलती चिता को खा लेता है, जलती चिता को खा लेता है, अपने मल तक को खा जाता है, अपने पेशाब तक को पी जाता है, तो आप सोच के देखिए, तब उसके दौरान आप किसी के अंदर का किस प्रकार से उसके गंदगी को आप सेवन कर सकते हो? क्या उसके अंदर मल नहीं होता? क्या उसके अंदर गंदगी नहीं होती? आप उसके मांस को सेक कर खा रहे हो, तो आप बताओ आप क्या अघोरी से कम हो क्या? आप बताओ, आप अपनी तुलना करके देखिए।
तो मतलब उस व्यक्ति को जो है चूल्हा अलग कर देना चाहिए या किस तरीके से करना चाहिए?
चूल्हा अलग कर देना चाहिए अपने उस घर का। मैंने बोल तो दिया, अपने घर के चूल्हे पर ऐसा कार्य नहीं करना चाहिए। सबसे बड़ी बात, हाथ जोड़ दो और श्री हनुमान जी के आगे, माँ वैष्णो के आगे, माँ दुर्गा के आगे प्रार्थना कीजिए, आपकी मान लो इसको एहसास करवाइए ताकि ये ऐसा भोजन ना करे, ताकि इसकी आप अपनी आपको इतनी पूजा कीजिए ताकि वो परिवर्तित हो जाए, उसके अंदर बदलाव हो जाए, उसको ज्ञान दीजिए।
प्रार्थना परिवार को भी बदलने के।
किसी भी चीज को अगर जब तक ज्ञान नहीं होता, किसी भी चीज को खाने का दोष का पता नहीं होता, उसी प्रकार से आपको पता है धृतराष्ट्र अंधा था, धृतराष्ट्र अंधा था और अपने सौ पुत्रों को भी जो है वो सदगति नहीं प्रदान करा पाया। वो किस कारण? उसने कभी कभी जो है पिछले कुछ जन्मों पीछे उसने कुछ ऐसा मांस का सेवन किया था जिसके कारण जो था वो अंधा हुआ और वो शराप लगा हुआ था। ये इसी, इसी प्रकार के मांस से। अब आप बताइए, और उस जन्म में जब श्री कृष्ण जो कि उसको पता है कि महाभारत के अंदर उसने देखा है, संजय ने उसको सारी गीता का ज्ञान भी सुनाया है, उसके बावजूद भी पता है कि श्री जो कृष्ण जो है वो भगवान है, और भगवान के होते हुए भी उस पाप के जो श्राप जो था उसको फलीभूत हो गया। वो इसलिए हो गया, कहीं ना कहीं उसके बच्चे दुराचारी थे, उसके पिछले जन्मों के पाप जो थे उस इस जन्म में आए हुए थे। तो ये कहीं ना कहीं हम अगर ऐसा काम करते हैं, भगवान की पूजा याचना कर रहे हैं घर के अंदर और उनकी भक्ति भाव कर रहे हैं और तामसिक भोजन आहार ग्रहण कर रहे हैं, तो हमारे शरीर में बहुत सारे विकार जो है उत्पन्न रहते हैं और वो और वो पूजा में दोष बन जाते हैं और साथ में परिवार को वो सेधने लग जाते हैं।
और पूजा में भी दोष लगता।
उस प्रकार की चीजें जो है अवगुण के रूप में बदल जाती है। तो अगर आप हनुमान जी की पूजा करते हो, माता की पूजा करते हो या किसी भी प्रकार के घर में अगर आप नाम ले रहे हो, जनरली पूजा कर रहे हो, वो एक अलग बात है, वो एक अलग बात है। अगर आप कोई संकल्प लेकर पूजा करते हो, दुर्गा सप्तशती का पाठ संकल्प लेकर करते हो या किसी भी प्रकार का हनुमान चालीसा का संकल्प लेकर करते हो और उसके बाद आप इस प्रकार के कार्य करते हो, और पहली बात तो हनुमान जी के भगत को ऐसा सेवन करना ही नहीं चाहिए।
हनुमान चालीसा का
सबसे बड़ी बात तो ये है, माँ दुर्गा के भगत को कभी भी ऐसा सेवन करना ही नहीं चाहिए, क्योंकि अगर आप माँ दुर्गा की कृपा को प्राप्त करना चाहो, हनुमान जी की कृपा को प्राप्त करना चाहते हो, तो कभी कृपा को प्राप्त नहीं कर पाओगे आप, उनकी कृपा को प्राप्त नहीं कर पाओगे।
छोड़ ही देना
हाँ, ये अलग बात है कि देखो बाबा रक्षा तो सभी की करते हैं, आशीर्वाद सभी को देते हैं।
आशीर्वाद आशीर्वाद।
हनुमान जी शंकर भगवान के ग्यारहवें रुद्र अवतार है। मन में संदेह ये प्रकार इस प्रकार का भी उत्पन्न होता है कईयों को कि जो देखो तामसिक शक्ति और सात्विक शक्ति, ये शक्तियों में फर्क है। ये, ये भगवान ने ही इस शक्तियों का फर्क दिखाया है।
अलग अलग रूप लिए।
कैसे? अगर आप किसी चीज को तामसिक युक्त कार्य करके आप प्रसन्न करना चाहते हो तो वो अलग है, शॉर्टकट है, लेकिन उससे कुटुंब का नाश भी होने का डर है। अगर आप सात्विक रूप से चलते हो तो आपकी सात पीढ़ियों पर कृपा बरसती है। तो ये आपने डिसाइड करना है। देखिए ऐसा होता है कई बारी, जैसे कि तंत्र के तहत हम कोई विद्या को हासिल करते हैं तो शॉर्टकट से हम प्राप्त कर लेते हैं, लेकिन अगर हम सात्विक शक्ति को जागृत कर कर उसको प्रसन्न कर कर उनकी कृपा को प्राप्त कर लेते हैं तो जन्म जमांतर जो है हमारे धुल जाते हैं, और उसके बावजूद भी सात पीढ़ियों तक क्या उसकी आगे आने वाली पीढ़ियों में भी कृपा बरसती ही बरसती है। ये बात याद रखना। लेकिन सात्विक शक्ति को जागृत करना इतना सरल नहीं है जितना सुनना सरल है, क्योंकि कोई काम जो होता है कठिन होता है। त्याग, सात्विक शक्तियां हमें क्या क्या सिखाती है? त्याग करना, देखिए लहसुन प्याज, आप कहीं भी पड़ोसी के घर भी अगर लहसुन का तड़का लग रहा होगा ना, तो दो तीन घर पहले जो नहीं खाता उसको एक में सेकंड में स्मेल आ जाएगी। आप कुछ समय छोड़ के देखिए, आप उसी समय उस स्मेल को महसूस करने लग जाओगे। इसी प्रकार अभी तो आप लहसुन प्याज की स्मेल को महसूस कर रहे हो, जब आप इन इन गंदी चीजों को त्याग दोगे, उसके बाद आप अपने घर में किसी भी प्रकार की नकारात्मक ऊर्जा को भी महसूस करना सीख जाओगे। यहाँ तक कि अगर किसी चीज का त्याग करने की शक्ति आपके अंदर आती है, तो सबसे पहली बात आप किसी चीज की समझने की शक्ति भी आपकी उदय होती है।
सकते भी आपके
अगर आप हनुमान जी को साक्षी मानकर आप किसी चीज का त्याग कर रहे हो, माँ दुर्गा को साक्षी मानकर किसी चीज का त्याग कर रहे हो, तो आपके अंदर कुछ ऐसी ऊर्जा उत्पन्न होने लग जाती है जिससे आपकी ताकत बढ़ती है।
गुण भी आएँगे।
वो दिखती नहीं है वो ताकत, वो हर पल आपकी रक्षा करती है और हर पल आपको सही मार्गदर्शन देती है। तो अगर आज से ही अगर आप इस प्रकार का गलत चीजों का सेवन कर रहे हो तो इसका त्याग कीजिए। त्याग कर कर आप सद्गुणी सद्गुणी बनिए और अपने इष्ट आराध्य की सेवा में जुट जाइए। तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी, जय माता।